हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो के अंदर हम oxidation state of transition metals के बारे में बात करेंगे। यहाँ पर देखिए फर्स्ट सीरीज जो है वो दिखा रखी है, इसके एलिमेंट लिखे हुए हैं scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper और जिंक। इसी तरीके से सेकंड सीरीज दिखा रखी है और यहाँ पर जो है थर्ड सीरीज दिखा रखी है। आप अगर देखेंगे ध्यान से यहाँ पर तो हर एक एलिमेंट की ऑक्सीडेशन स्टेट दिखा रखी है कि वो किन किन ऑक्सीडेशन स्टेट्स के अंदर एग्जिस्ट कर सकते हैं। कई एलिमेंट ऐसे हैं जो सिर्फ एक ही ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर एग्जिस्ट कर रहे हैं। यहाँ देखिए जिंक देखिए, कुछ ऐसे हैं जो बहुत सारी ऑक्सीडेशन स्टेट्स के अंदर एग्जिस्ट कर जा रहे हैं। जैसे जो मैग्नीज है ये प्लस टू से लेके प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट तक वरी करता है। फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज़ के अंदर सबसे हाई ऑक्सीडेशन स्टेट जो रहती है वो किसकी रहती है, मैग्नीज की रहती है। जितने ज़्यादा नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगी ऑक्सीडेशन स्टेट उतनी ही हाई जा सकती है। ओके, इसी तरीके से सेकंड सीरीज़ के अंदर अगर देखेंगे तो इनके अंदर भी डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स की जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो डिफरेंट डिफरेंट होती है। और यहाँ पर रुथेनियम जो है इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस एट तक चली जाती है, प्लस टू से प्लस एट तक, यानी मैग्नीज में तो सिर्फ प्लस सेवन तक ही गई थी, लेकिन यहाँ कितने तक चली गई, प्लस एट तक। तो इसकी तो मैग्नीज के कंपैरिजन में भी काफ़ी हाई है। अब इसी सीरीज़ के अंदर अगर हम बात करें नेक्स्ट थर्ड सीरीज़ की, यानी थर्ड सीरीज़ की, तो आप देखेंगे कि इसके अंदर भी ओस्मियम नाम का एक एलिमेंट है जिसकी प्लस एट तक जा रही है ऑक्सीडेशन स्टेट। ओके, और जो रहीनियम है इसकी प्लस सेवन तक जा रही है। इसका मतलब ये है कि हर एक एलिमेंट की जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो डिफरेंट डिफरेंट होती हैं, लेकिन जो मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट है वो थर्ड सीरीज में ओस्मियम, सेकंड के अंदर रुथेनियम, और जो फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज है इसमें कौन रहेगा, मैग्नीशियम, सॉरी मैग्नीज। कितनी रहती है इसकी, प्लस सेवन तक चली जाती है जो ऑक्सीडेशन स्टेट है। ओके, तो देखिए अब यहाँ पर कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट कौन सी रहेगी इस बारे में अगर हम देखें तो जो बहुत ही रेयर ऑक्सीडेशन स्टेट है, सबसे पहले तो वो देखिए इसने बताया है कि जो बहुत ही रेयर ऑक्सीडेशन स्टेट है वो पेरेंथीज के अंदर दी हुई है, और जो मोस्ट कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट है उन्हें बॉक्सेस के अंदर एनक्लोज किया हुआ है। यानी जो बॉक्सेस के अंदर एनक्लोज ऑक्सीडेशन स्टेट है, जहाँ पर भी बॉक्स बना रखा है, वो सारी की सारी कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट है कि वो मेटल इन ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर बहुत ही ईजिली अवेलेबल हो जाएगी। लेकिन जो पेरेंथीज के अंदर दी हुई हैं वो बहुत ही रेयर हैं, जैसे ये दिखा रखी है, ये दिखा रखी है, तो ये बहुत ही कम देखने को मिलेगी। अब अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि कोई ऐसी ऐसी मेटल का नाम बताइए जो सिर्फ एक ही ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर रहती है, तो स्कैंडियम सिर्फ प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में रहती है फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज में। इसी तरीके से पूरी फर्स्ट सीरीज के अंदर कोई ऐसी मेटल जो सिर्फ प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर रहती हो तो वो होती है copper, plus one oxidation state के अंदर प्रेजेंट है, है ना। तो ये रेयर केसेस होते हैं। जिंक है वो सिर्फ प्लस टू के अंदर रहती है। तो बस आप थोड़ा सा इस बात का ध्यान रखेंगे कि स्कैंडियम प्लस थ्री के अंदर ही रहती है और कोई भी ऑक्सीडेशन स्टेट ये शो नहीं करेगी। मैग्नीज प्लस सेवन तक चली जाती है, सबसे हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट को शो कर सकती है। कॉपर एक ऐसी मेटल है जो प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर रह सकती है फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज़ के अंदर। इसी तरीके से सेकंड में भी आप यही सारी चीज़ें ऑब्जर्व कर सकते हैं।
जो इटेरियम है, ये प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर रहेगा, सिर्फ इसके अलावा कोई ऑक्सीडेशन स्टेट नहीं है। उसी तरीके से सिल्वर प्लस वन के अंदर रह सकती है, प्लस टू और प्लस थ्री के अंदर भी जा सकती है, लेकिन सबसे जो कॉमन है उसकी ये प्लस वन रहेगी, ठीक है। हम यहाँ पर जो मेनली पढ़ने वाले हैं वो d block element के ऑक्सीडेशन स्टेट के बारे में बात कर रहे हैं। ये हमने देख ली कि इनकी जो ऑक्सीडेशन स्टेट होती है वो डिफरेंट डिफरेंट होती है। यानी आपने एक चीज़ देखी होगी, जब भी हम d block का कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं तो एन माइनस वन डी और एन एस इसके अंदर रहता है। डी में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो वन से लेके टेन तक जाते हैं और एस के अंदर जीरो से लेके टू तक जाते हैं। तो जो इसका मोस्ट कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट होती है, मोस्ट कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट वो कौन सी बताई गई है अभी आपको? वो बताई गई है प्लस टू। कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट? प्लस टू। किस रीजन की वजह से? क्योंकि इसके एस के अंदर दो इलेक्ट्रॉन, लगभग जब हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं तो एस के अंदर दो इलेक्ट्रॉन आते हैं और दो इलेक्ट्रॉन अगर ये देगा तो ऑक्सीडेशन स्टेट किस में जाएगी? प्लस टू में। क्योंकि ये सारे एलिमेंट्स, जितने भी एलिमेंट्स हैं वो कैसे होते हैं? मेटेलिक होते हैं, मेटेलिक नेचर के होते हैं। और मेटल्स हमेशा कैसी होती हैं? इलेक्ट्रो पॉजिटिव। कैसे नेचर के होंगे? इलेक्ट्रोपॉजिटिव। तो इस वजह से इनका जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो हमेशा किस में रहता है? प्लस के अंदर आता है। फिर हमने एक बात और कही यहाँ पर कि जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो प्लस सेवन जा रहा है, प्लस एट जा रहा है, या फिर मान लो प्लस सिक्स भी जा रहा है। तो इस तरीके से इतना हाई ऑक्सीडेशन स्टेट भी देखने को मिल रहा है। ये सिर्फ उन मेटल्स के अंदर मिलेगा जिनके पास मैक्सिमम अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रहेंगे, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स रहेंगे। ओके, सिर्फ उनके अंदर मिलेगा। और किन कंडीशन के ऊपर मिलता है? प्लस टू तो इसकी वजह से मिल गया भाई कि एस के अंदर रहते हैं, दो इलेक्ट्रॉन रहेंगे तो वो कितना शो कर देंगे, दो इलेक्ट्रॉन जाएंगे तो प्लस टू में आ जाएगा। लेकिन डी के अंदर भी तो पार्शियली फिल्डेड रहता है, वन से लेके टेन तक कितने भी हो सकते हैं, टू हो सकते हैं, थ्री हो सकते हैं, फाइव हो सकते हैं, तो वो इलेक्ट्रॉन भी इसके अंदर ऐड हो जाते हैं, जिस वजह से जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो plus six, plus seven, plus eight पे मूव कर जाता है। अब maximum number of unpaired electron, जैसे जैसे हम लेफ्ट टू राइट मूव करते हैं d block के अंदर, तो स्टार्टिंग में एक इलेक्ट्रॉन होता है, फिर दो आता है, फिर तीन आता है, फिर बीच में जब पहुंचते हैं तो maximum number of unpaired electron present रहते हैं। फिर जब हम फर्दर मूव करना स्टार्ट करते हैं तो पेयरिंग होना शुरू हो जाती है, ठीक है। तो फिर दोबारा से जो ऑक्सीडेशन स्टेट होती है वो डिक्रीज़ कर जाती है। स्टार्टिंग में क्या होगी, ऑक्सीडेशन स्टेट इंक्रीज़ करती जाएगी और सेंटर के अंदर क्या रहेगा, सेंटर के अंदर ऑक्सीडेशन स्टेट मैक्सिमम हो जाती है, क्योंकि नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन भी क्या रहते हैं, सेंटर में मैक्सिमम रहते हैं। आई बात समझ में? तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जो इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट है वो इन फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड कर रहा है, ये आपको ध्यान में होनी चाहिए। साथ ही साथ एक चीज़ और जो हमें इसके अंदर ध्यान में रखनी है वो क्या है, जैसे मान लो हम कोई एलिमेंट लेते हैं, अब तो हम सिर्फ एलिमेंट की बात कर रहे थे, एलिमेंट तो इन ऑक्सीडेशन स्टेट्स के अंदर खाली प्रेजेंट रह नहीं सकता, वो किसी ना किसी कंपाउंड की फॉर्म में प्रेजेंट होगा। कंपाउंड कैसे हो सकते हैं? कोई सोल्ट हो सकता है, हेलाइड हो सकता है, हाइड्राइड हो सकता है, है ना, या फिर कोई ऑक्साइड हो सकता है। तो उन फॉर्म के अंदर प्रेजेंट होंगे। उस टाइम के ऊपर हमें मेटल की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है। जैसे मान लो हमें कंपाउंड लेते हैं K two C R two O seven consider करते हैं। अब मुझे यहाँ क्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट फाइंड आउट करनी है, तो हम किस तरीके से करेंगे क्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट फाइंड आउट? भाई इसके अंदर K two C R two O seven में जो हमारा d block element है वो तो क्रोमियम है सिर्फ, है ना, तो क्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट ही निकालेंगे। पोटेशियम के ऊपर कितना चार्ज होता है? प्लस वन, और पोटेशियम कितनी बार ले रखा है हमने? टू टाइम्स ले रखा है। प्लस क्रोमियम भी टू टाइम्स है, लेकिन इसकी तो हमें निकालनी है, तो क्या कंसीडर करेंगे? एक्स। प्लस ऑक्सीजन कितने टाइम है? सेवन टाइम्स, और हर एक ऑक्सीजन के ऊपर कितना चार्ज होता है? Minus two is equal to zero. Oxidation state निकालेंगे तो जब इससे मल्टीप्लाई करेंगे आप प्लस वन से तो टू आ जाएगा, प्लस टू एक्स, और यहाँ कितना आ जाएगा? फोर्टीन। तो टू एक्स कितने के इक्वल आ गया यहाँ पर? फोर्टीन में से टू चले जाएँगे, ट्वेल्व। यहाँ तो माइनस का था, जब इस साइड आएगा तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? ये प्लस के अंदर, तो ट्वेल्व आ गए। एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी? ट्वेल्व अपॉन, क्या लिखेंगे हम? ट्वेल्व अपॉन टू, और ट्वेल्व अपॉन टू करते कितना रह जाएगा ये? सिक्स। इसका मतलब क्रोमियम जो है वो प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर प्रेजेंट है इस कंपाउंड के अंदर। इसी तरीके से अगर हम कोई और एग्जांपल लेते हैं, जैसे के एम एन ओ फोर लेके चले आप, है ना, तो इसके अंदर मैग्नीज की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी रहेगी आप मुझे फाइंड आउट करके बताएँगे। तो कोई भी कंपाउंड जब हम कंसीडर करते हैं तो उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट वरी करेगी और ये डिपेंड करेगी। जब भी इस तरीके से लिखा हो तो आपको सिर्फ अपनी किस चीज़ के ऊपर मेन फोकस रखना है, d block element के ऊपर। d block element कौन सा है वही हमें डिसाइड करवाएगा ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है। तो आप मुझे एम एन ओ फोर में मैग्नीज की ऑक्सीडेशन स्टेट फाइंड आउट करके बताने वाले हैं कि इसकी कितनी आएगी। देखिए मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट जो है, मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट भी ये मेटल्स शो करेंगी। जैसे फॉर एग्जांपल, किसका एग्जांपल लेके चलेंगे हम, एक कंपाउंड होता है F E C O whole five, ठीक है, इसके अलावा N I C O whole four. ये जो कार्बोनाइल ग्रुप होता है ये होता है न्यूट्रल लिगेंड। लिगेंड्स के बारे में हम नाइन्थ यूनिट के अंदर बात करने वाले हैं। जो सी ओ होता है इसके ऊपर चार्ज रहेगा जीरो, अगर इस पे जीरो चार्ज है तो इसके ऊपर भी कितना आ जाएगा चार्ज। आयरन कितने ऑक्सीडेशन स्टेट में प्रेजेंट होगा, यहाँ पर जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर। इसी तरीके से निकल जो है ये भी कितने में रहेगा, जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर। यानी ये ऐसे कंपाउंड है जिनमें मेटल्स अपने मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर प्रेजेंट रहती है, जीरो जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर।
और ये ऐसे कंपाउंड भी है साथ में जहाँ पर ये पाई एक्सेप्टर का करेक्टरिस्टिक भी शो करेंगे। कोवलेंट बॉन्ड तो बनेंगे ही, साथ में पाई एक्सेप्टर की तरह भी ये यूज़ किए जाते हैं। ये हम डिटेल में तो नाइन्थ यूनिट के अंदर स्टडी करेंगे, लेकिन मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट के लिए अगर कोई कंपाउंड आपसे पूछ लिया जाए तो आप बता सकते हो F E C O whole five है या फिर N I C O whole four है। इसी तरीके से कंपाउंड होता है सी you C L, इसके अंदर जो कॉपर होता है ये मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर रहेगा। अगर कॉपर की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है तो एक्स कंसीडर करेंगे, प्लस क्लोरीन के ऊपर कितनी ऑक्सीडेशन स्टेट होगी, हमेशा ही प्लस वन चार्ज के अंदर प्रेजेंट रहता है, तो एक्स कितना हो जाएगा प्लस वन, यानी कॉपर की कितनी ऑक्सीडेशन स्टेट है इस कंपाउंड के अंदर, प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट है। तो ये भी काफ़ी अच्छे एग्जाम्पल हैं जिनके अंदर मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट के बारे में हमने बात की। यहाँ पर मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट के बारे में बात की थी, इसका रीजन बता दिया गया, और इन एग्जाम्पल्स के अंदर मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट के बारे में आपको बताया गया। तो इसे आप अच्छे से कंसिडर कर लें। जितने भी पॉइंट्स दे रखे हैं आपकी बुक के अंदर ऑक्सीडेशन स्टेट्स के रिगार्डिंग, उन पर एक बार रीडिंग जरूर लगाएं। कोई भी क्वेरी हो तो आप पूछ सकते हैं।